हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो यहाँ पे बात करते हैं bitcoin के बारे में। एंड जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में बात करी थी कि bitcoin के पास एक रेजिस्टेंस है जिसके ऊपर अगर bitcoin क्लोज करता है तो bitcoin को इस रेजिस्टेंस को एज अ सपोर्ट क्रिएट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर अभी हम लोग फोर आवर के चार्ट में चलते हैं तो कहीं ना कहीं प्राइसेस जो पंप हुए थे उसके बाद सब थोड़ा करेक्शन ले रहे हैं, जहाँ पे ऑलमोस्ट फोर टू फाइव परसेंट का करेक्शन है। इट मीन्स कि bitcoin का प्राइस अराउंड अराउंड थर्टी थाउजेंड के आसपास स्टेब्लिश होना चाहिए, जिसमें कि अगर इसको स्टैब्लिशमेंट मिलता है तो मार्केट ऐसे थोड़ा बाउंस कर सकता है और सेकंड टारगेट नियरेस्ट आप thirty four thousand to thirty five thousand का लेके चल सकते हैं। इसके साथ आज अच्छी बात है कि आज मंथली क्लोजिंग हमें यहाँ पे देखने को मिली है और मंथली क्लोजिंग की अगर बात करें ऑलमोस्ट bitcoin के अंदर हम दूसरा चार्ट यहाँ पे ले लेते हैं जिससे कि हम लोगों को मंथली क्लोजिंग यहाँ पे क्लियरली समझ आ सके। तो यहाँ पर मंथली क्लोजिंग का सबसे इंपॉर्टेंट जो रोल आपको दिखेगा वो दिखेगा इस पॉइंट पे, जहाँ पे कि ये जो पिछले महीने की कैंडल थी यानी कि मई की कैंडल, ये क्लोज हुई है अराउंड अराउंड थर्टी वन थाउजेंड six hundred और नीचे गई थी लगभग ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की रेंजेस के अंदर, जो कि एक पॉजिटिव साइन डेफिनेटली है, क्योंकि जब तक मार्केट इस वाली लाइन को ब्रेक नहीं करता ट्वेंटी एट थाउजेंड एट हंड्रेड, तब तक bitcoin कहीं से भी बियरिश मार्केट की तरफ हमें जाता हुआ नहीं मिलेगा। हाँ, ये डेफिनेटली एक बियर मार्केट है, लेकिन ये एक शॉर्ट टर्म बियर मार्केट है जहाँ पे फिफ्टी परसेंट के आसपास का करेक्शन bitcoin ने किया है, फिफ्टी फिफ्टी फाइव परसेंट। लेकिन ये इंपॉर्टेंट एक लेवल है ट्वेंटी एट थाउजेंड का, इसको ब्रेक करना एसेंशियल है ताकि एक प्योर बियर मार्केट हमें देखने को मिल सके। वैसे अगर अपर लेवल्स की बात करें तो अपर लेवल में जो अभी का हाईएस्ट पॉइंट है वो है फोर्टी एट थाउजेंड के आसपास, यानी कि अगर bitcoin फोर्टी एट थाउजेंड के ऊपर क्लोजिंग करता है तो आपको जो बुल रैली है वो कंटिन्यू होते हुए मिल सकती है। तो मंथली क्लोजिंग यहाँ पे ऑलरेडी हो चुकी है एंड अभी थोड़े दिन पहले यहाँ पे वीकली क्लोजिंग भी हुई थी। तो अगर आप वीकली क्लोजिंग भी देखने की कोशिश करते हैं, पिछले दो हफ्ते की क्लोजिंग भी, तो ये कहीं ना कहीं हमारी जो सपोर्टिव लाइन है ट्वेंटी एट थाउजेंड एट हंड्रेड उसके ऊपर ही हुई है। और आप कंटिन्यू ये चीज़ भी ऑब्जर्व कर पाएंगे कि bitcoin one two three four five six seven eight nine, नौ महीने से लगभग नीचे की तरफ गिर रहा था, सॉरी नौ हफ्तों से। तो यहाँ पे लगभग अब bitcoin के अंदर थोड़ा पोटेंशियल है कि ये वापस से रिकवरी करेगा और इसकी रिकवरी के बाद एटलीस्ट आप ये चीज़ मान के चल सकते हैं कि bitcoin का जो रेजिस्टेंस है वो थर्टी सिक्स थाउजेंड से थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास हमें देखने को मिलने वाला है। तो इस रेजिस्टेंस से bitcoin जा सकता है और यहाँ पर अगर bitcoin जाता है तो यहाँ पर चांसेस बनेंगे कि फिर मार्केट अपने सेकंड रेजिस्टेंस फोर्टी एट थाउजेंड को भी टेस्ट करता है या फिर नहीं, वो सारे हमें डेटा के थ्रू यहाँ पे पता पड़ जाएगा। एंड अगर हम लोग डेटा की बात कर रहे हैं, आप आते हैं bitcoin के यहाँ पर क्वार्टरली चार्ट्स में या मंथली चार्ट्स के अंदर, तो आप देख सकते हैं कि मई का महीना माइनस फिफ्टीन में क्लोज हुआ है। तो अभी का जो मार्केट है वो थोड़ा-थोड़ा हमें ट्वेंटी ट्वेंटी वन जैसा देखने को मिल रहा है, जहाँ पे पिछले जो तीन महीने थे अप्रैल मई जून ये नेगेटिव गए थे, हालांकि उसके तीन महीने पहले पॉजिटिव गए थे। तो अभी हमें देखना होगा कि जून यहाँ पे क्या करता है। मई के अंदर की क्लोजिंग नेगेटिव हुई है, लेकिन हाँ इस तौर से पॉजिटिव हुई है कि उसने कभी भी पिछले वाला जो लो हमारा था, क्या हम कह सकते हैं जो बॉटम पॉइंट था, उसको ब्रेक यहाँ पे नहीं किया है। तो इंपॉर्टेंट ये है कि अब जून के अंदर मार्केट यहाँ पे क्या करता है और किस तरीके से मोमेंटम देता है। लेकिन आने वाले जो मंथ होंगे जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जो भी हमें सेकंड हाफ देखने को मिलेगा इस साल का, वो डेफिनेटली पॉजिटिव यहाँ पे रहने वाला है एज कंपेयर जितना नेगेटिव अभी हमने यहाँ पे देखा है। जब तक कि bitcoin सस्टेन करेगा ट्वेंटी एट थाउजेंड डॉलर के ऊपर इस पॉइंट पे। तो bitcoin में अगर आप जा रहे हैं, bitcoin में आप कोई भी एंट्री देख रहे हैं तो आप थोड़ा सा आप यहाँ पे वेट कर सकते हैं और फोर ओवर के अकॉर्डिंग आप अपनी जो एंट्रीज हैं उनको आप फाइनलाइज कर सकते हैं कि कहाँ से आपको एक प्रॉपर एंट्री देखने को इस पॉइंट पे यहाँ पे मिलने वाली है। बाकी अगर आपको नहीं समझ आता है कि कैसे एंट्री एग्जिट करते हैं, कैसे प्रॉपर मनी मैनेजमेंट करते हैं, कैसे अपने टारगेट्स को सेट किया जाता है cryptocurrency, फॉरेक्स, स्टॉक या कमोडिटीज़ के अंदर, तो इन सभी के बारे में आप यहाँ पे सीख सकते हैं मेरे इस पर्टिकुलर कोर्स के अंदर, जिसके अंदर हम आपको डिटेल में सिखाते हैं कि किस तरीके से आप इन सभी फाइनेंशियल मार्केट के अंदर अपनी ट्रेडिंग को स्टार्ट कर सकते हैं, लॉसेस को मिनिमाइज कर सकते हैं और प्रॉफिट को मैक्सिमाइज यहाँ पे करने के तरीकों को यहाँ पे बताया जाता है। तो इसी सभी चीज़ों के लिए अगर आप इसको सीखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं मेरे इस technical analysis कोर्स के अंदर, जिसके लिए आप मुझसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरी इस email I D pixel snapshot at the Gmail dot com के ऊपर, या फिर आप डायरेक्टली मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरे इस Telegram I D at the rate crypto well के ऊपर। इन दोनों के अलावा मेरा कोई और एड्रेस यहाँ पे नहीं है। चलिए वापस आते हैं अपने चार्ट के ऊपर। bitcoin की हम लोगों ने ऑलमोस्ट यहाँ पे बात कर ली है। bitcoin के साथ अगर हम लोग बात करते हैं इसके सीएमई चार्ट के बारे में, तो एक गैप है 34,000 से 35,000। तो टारगेट्स मैं आपको बता चुका हूँ कि यहाँ तक मार्केट टेस्ट कर सकता है। मार्केट के दो सिनेरियो हो सकते हैं, मार्केट यहाँ से डिप करेगा तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस फॉर्म करेगा और यहाँ से मार्केट ड्रॉप करेगा। लेकिन अगर मार्केट को ऊपर की तरफ जाना है तो मार्केट इस पूरे लेवल को एज अ सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा और मार्केट यहाँ पर ऊपर 34 टू 35,000 को टेस्ट करने फिर यहाँ पे जा सकता है। इसी के साथ बात करते हैं हम लोग bitcoin की डोमिनेंस के बारे में। तो डोमिनेंस स्टिल अभी भी एक अच्छे खासे लेवल के ऊपर बैठी है और कहीं ना कहीं डोमिनेंस स्टिल यहाँ पे कंटिन्यू फॉर्म होकर अपसाइड की तरफ जा रही है। हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि थोड़ा सा अगर करेक्शन आता है तो 45 के आसपास का एक बेस बन सकता है, लेकिन अभी भी जो डोमिनेंस है वो यहाँ पे थोड़ी पंप करे और पंप होते हुए लगभग 48% तक यहाँ पे जा सकती है। तो अभी करंट जो नियरेस्ट टारगेट है वो है 47.6 देन 48। अगर ऐसा होता है तो अल्ट से आपको थोड़ा बच के रहना चाहिए, क्योंकि अल्ट्स की परफॉर्मेंस आएगी तब जब bitcoin अपनी डोमिनेंस को थोड़ा बहुत लूज करेगा। लेकिन अगर bitcoin डोमिनेंस खींच रहा है तो कहीं ना कहीं bitcoin थोड़ा सा ज़्यादा डोमिनेट करेगा एज कंपेयर टू अल्ट्स। यहीं पे हम लोग बात करते हैं अपने अदर डोमिनेंस के बारे में, जो कि अल्ट कॉइन की डोमिनेंस है। तो अल्ट कॉइन की डोमिनेंस में थोड़ा सा बाउंस डेफिनेटली हमें देखने को मिला है 4% का, लेकिन स्टिल जब तक ये ट्रेंड लाइन ब्रेक नहीं होती अल्ट कॉइन की डोमिनेंस ऊपर यहाँ पे नहीं जा पाएगी। यहीं पे बात करते हैं इथेरियम के बारे में। तो इथेरियम ने एक बहुत अच्छा मोमेंटम दिया है एंड लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि 2050 का जो लेवल है थोड़ा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। हालांकि इथेरियम 2000 के आसपास टेस्ट किया था, थोड़ा सा करेक्शन इस पॉइंट पे ले रहा है। और अगर आप 4 आवर्स में देखने की कोशिश करते हैं तो मार्केट का भी करंट सपोर्ट 1900 पे है और सेकंड सपोर्ट फिर हमें 1800 के आसपास देखने को मिलता है। तो यहाँ से भी अगर मार्केट बाउंस करेगा बहुत अच्छा। और अगर इस पॉइंट से देखें तो यहाँ पे कहीं ना कहीं मार्केट इसको बार-बार टेस्ट कर रहा है। इट मीन्स कि अगर ये एक बार और इसको हिट करता है तो मार्केट इसको ब्रेक कर सकता है और इसका जो हाईएस्ट पॉइंट होगा, आ, अगर हम इस पोजीशन के अकॉर्डिंग देखने की कोशिश करते हैं वो है 2170, वहाँ तक मार्केट जाके हिट कर सकता है। इसको ब्रेक करता है तो डेफिनेटली फिर 2500 के लेवल्स हमारे लिए यहाँ पे वेट फिर कर सकते हैं इथेरियम के अंदर। लेकिन जब तक ये ट्रेंड लाइन ब्रेक नहीं होती आपको थोड़ा सा कॉशियस यहाँ पे डेफिनेटली रहना चाहिए, ताकि अगर मार्केट यहाँ से नीचे की तरफ आता है तो आपके अलग अलग सपोर्टिव लेवल हो जिनके ऊपर आप अपनी एंट्रीज को फिर यहाँ पे बना सकें।
इसी के साथ बात करते हैं सेमी फ्यूचर गैप के बारे में, तो यहाँ पर भी एक गैप बाकी है जो अराउंड 2500 टू 2600 की बची हुई है, जो कि हमें इथेरियम में देखने को मिलती है। इट मीन्स कि इथेरियम अगर यहाँ से वापस से एक बाउंस बैक देता है तो 2000 के लेवल के ब्रेक होने के बाद 2500 उसके लिए अगला टारगेट होगा, जैसे कि ऑलरेडी हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर चुके हैं। तो ये थी दोस्तों कुछ major important updates bitcoin and Ethereum की। एंड क्योंकि अभी मंथली क्लोजिंग हुई है तो हम इथेरियम की बात भी यहाँ पे कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख लेते हैं कि हमें क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलती है और मंथली क्लोजिंग कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इथेरियम इस टाइम पे यहाँ पर हम लोगों को दिखा रहा है। तो अगर हम लोग कोई दूसरे चार्ट को यहाँ पे फॉलो करने की कोशिश करते हैं, इसको फिलहाल में रिमूव कर लेते हैं इस पॉइंट से। तो यहाँ पे करंटली जो आपका लोअर पॉइंट है वो है 1700 डॉलर का, जिसको कि इथेरियम ने ब्रेक नहीं करा है। एंड मंथली वाइज बात करें तो 1900 पे क्लोजिंग हुई है, जो कि 1700 से ऑलरेडी ऊपर है। और यहीं पे बात करते हैं वीकली क्लोजिंग के बारे में, तो वीकली क्लोजिंग में यहाँ पे थोड़ी बेटर हमें देखने को मिली, जो कि अराउंड 1800 के आसपास है एंड 1700 को इसने ब्रेक नहीं करा। इट मीन्स कि जो इंपॉर्टेंट लेवल था bitcoin का वो अभी तक, सॉरी इथेरियम का, वो यहाँ पे ब्रेक नहीं हुआ। और ये अभी तक जब तक होल्ड होगा तो नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस हमें इथेरियम में देखने को मिल सकता है वो अराउंड अराउंड 2400 टू 500 मिलेगा, जहाँ पे कि हमें सीएमई गैप भी देखने को मिल जाती है। तो बस दोस्तों ये तो बात हो गई bitcoin और इथेरियम की। अब बात कर लेते हैं कुछ न्यूज़ की। तो सबसे पहले यहाँ पे न्यूज़ निकल के आ रही है कुकॉइन की तरफ से, और कुकॉइन ने बेसिकली अपना वेब थ्री जो अ, कह सकते हैं कि आप जो वॉलेट है वो यहाँ पर रिलीज़ कर दिया है, जो कि एक डिसेंट्रलाइज वॉलेट होने वाला है। हम सभी को पता है कि अभी हम बहुत सारे वॉलेट यूज़ करते हैं, जैसा कि मेटामास्क है या फिर अभी ब्रेव ब्राउजर ने खुद का भी लाया था। तो कुकॉइन बेसिकली यहाँ पे लॉन्च कर चुका है डिसेंट्रलाइज वॉलेट प्लेटफॉर्म, जो कि वेब थ्री को यहाँ पे हेल्प करेगा। इसके अंदर आपको bitcoin, इथेरियम, यूएसडी ऐसी करेंसीज मिलेगी, जहाँ पे कि आप बाय, सेल, ट्रेड और इनको सेंड भी डेफिनेटली यहाँ पे कर पाएंगे। और इसी के साथ सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपको डीफाई, एनएफटी और गेमिंग सर्विसेज के सेक्शंस भी देखने को मिलने वाले हैं। तो अगर आप इसके ऊपर कोई डेडिकेटेड वीडियो चाहते हो तो डेफिनेटली मैं बना दूंगा, अगर आप इसको डेफिनेटली यूज़ करने वाले हो। लेकिन हाँ, कुकॉइन पे अब वेब थ्री की तरफ यहाँ पे ग्रोथ कर रहा है, जिसके लिए इसका पहला वॉलेट यहाँ पे फिर आ चुका है। अगले दोस्तों एक बहुत ही अजीब सी खबर है जो कि निकल के आ रही है Shibainu की तरफ से। Shibainu के जो बेसिकली फाउंडर है, उन्होंने अपने सोशल मीडिया के जो पोस्ट हैं, जो ट्वीट्स हैं, उनको बेसिकली डिलीट कर दिया है और कहीं ना कहीं कम्युनिटी से स्टेप डाउन करने की कोशिश करी है। अब यहाँ से इस प्रोजेक्ट को छोड़ के भागे हैं या फिर अपने आप को इस प्रोजेक्ट से डी, अ, कह सकते हैं कपल यहाँ पे करने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ भी रीज़न यहाँ पे हो सकता है। लेकिन हाँ, जैसे सतोशी नाकामोटो थे, ऐसे ही सबका कहा जा रहा है कि इन्होंने भी अपनी आइडेंटिटी आज तक नहीं बताई थी और अभी जो इनके ट्विटर के पोस्ट हैं और जो बाकी ब्लॉग्स हैं उसको इन्होंने यहाँ पे डिलीट कर दिया। हालांकि अकाउंट अभी भी एक्टिव है, लेकिन जो पोस्ट है सारे वो यहाँ पे डिलीट हो चुके हैं। अब इसके पीछे, अ, अच्छा ही है बुरा ही है वो तो हम यहाँ पे नहीं बोल सकते सिर्फ ट्वीट डिलीट होने से, क्योंकि Shibainu कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा लोगों के बीच में है, तो आप उसको कह सकते हैं कि वो कम्युनिटी ओरिएंटेड प्रोजेक्ट ज़्यादा है। तो अगर ये आते हैं जाते हैं इससे इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन हाँ, अगर एक बड़ा इन्फ्लुएंस Shibainu का डेफिनेटली इनके हाथ में है तो बहुत बड़ा फ़र्क यहाँ पे फिर पड़ सकता है। अगली दोस्तों एक बहुत अच्छी खबर निकल के आ रही है bitcoin को लेके। हम सभी लोग में से बहुत सारे ऐसे होते हैं जो कहीं ना कहीं डर जाते हैं जब bitcoin गिरने यहाँ पे लगता है, बेचो निकलो। लेकिन ऐसी बहुत बड़ी क्वांटिटी है जो कहीं ना कहीं bitcoin को ऐसा लॉन्ग टर्म के लिए एक्यूमुलेट कर रहे हो, तीस हज़ार के नीचे यहाँ पे नहीं जाने दे रहे, या फिर जैसे ही bitcoin तीस हज़ार के नीचे आता है एक हैवी बाइंग प्रेशर देखने को मिला है। तो यहाँ पर बेसिकली एक रिपोर्ट सामने निकल के आई है। अगर आप इस चार्ट को थोड़ा देखने की कोशिश करते हैं, मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ।
तो जितने भी आपके नॉन जीरो बैलेंस वॉलेट्स हैं वो यहाँ पर ग्रो कर रहे हैं। अगर आप देखें तो 70,000 जब से bitcoin यहाँ पे ड्रॉप हो रहा है तब से सारे के सारे जो वॉलेट्स हैं ग्रो कर रहे हैं। इट मीन कि bitcoin को एक्यूमुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं, ना कि इस टाइम पे सेल कर रहे हैं। तो जो आप कह सकते हैं बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म होल्डर्स हैं या जो भी एक दो साल के लिए भी अगर यहाँ पे बात कर रहे हैं तो वो bitcoin को खरीदने पे इस टाइम पे ज़्यादा बिलीव कर रहे हैं एज कंपेयर टू उसको सेल करने पे, और वो भी तब से जब bitcoin 70,000 से गिर के 50% करेक्शन यहाँ पे ले चुका है। तो आप इस टाइम पे क्या कर रहे हैं, खरीद रहे हैं या बेच रहे हैं? कमेंट बॉक्स में आप मुझे ये चीज़ बता सकते हैं। अगली दोस्तों यहाँ पे खबर आ रही है ईयू की तरफ से, यानी कि यूरोपियन यूनियन की तरफ से, और इनका कहना है कि जो इन्फ्लेशन यहाँ पे बढ़ रहा है, क्योंकि इन्फ्लेशन ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, अमेरिका 8.5 के आसपास है, इंडिया का इन्फ्लेशन तो पता नहीं क्योंकि ऑलरेडी 8% तो इंडिया में पहले चल रहा था, और अगर इन्फ्लेशन यूएसए का इतना ज़्यादा बढ़ा है जो 2% से 8% आ चुका है, तो इंडिया का इन्फ्लेशन 12-13% के आसपास, 15% के आसपास भी यहाँ पे जा सकता है, जो कि आप अपने लोकल मार्केट में जब निकलोगे तो ज़्यादा बेटर तरीके से देख पाएंगे। लेकिन ईयू के अंदर भी इन्फ्लेशन बढ़ा है ऑब्वियसली, जब यूएसए में बढ़ेगा तो हर जगह बढ़ना ही है। तो यहाँ पर बेसिकली इन्फ्लेशन के कारण इनका कहना है कि लोग जो है वो crypto की तरफ यहाँ पे जा सकते हैं। तो यहाँ पर इनका कहना है कि जो crypto है वो यहाँ पे सोर करेगा, क्योंकि crypto का ऐसा इन्फ्लेशन हेज माना जाता है, और जब कभी इन्फ्लेशन बढ़ता है तो हर कोई ये चाहता है कि उनका जो पैसा पड़ा है उस पर एक अच्छा रिटर्न मिले और ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न मिले, जो कि crypto इस टाइम पे सबसे बेटर, अ, सभी के पास कह सकते हैं एक ऑप्शन है। तो यहाँ पर भी इनका यही कहना है कि यह हो सकता है, हालांकि वो रिस्क वाली बात डेफिनेटली आती है, लेकिन एक अच्छा ऑप्शन है कि इन्फ्लेशन अगर बढ़ता है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग bitcoin को एक्यूमुलेट करने की कोशिश इस पॉइंट पे यहाँ पे फिर करने वाले हैं। आज की दोस्तों आखिरी खबर आ रही है साउथ कोरिया की तरफ से। साउथ कोरिया जो है बेसिकली वो 177 मिलियन डॉलर इन्वेस्ट करने वाला है डायरेक्टली मेटावर्स प्लेटफॉर्म्स के अंदर। हालांकि इस आर्टिकल में ये नहीं बताया कि कौन से प्लेटफॉर्म होंगे, क्या होगा, क्या वो डायरेक्टली crypto के प्लेटफॉर्म्स होंगे या फिर कोई जो कंपनी है लाइक मेटा फेसबुक की अगर हम बात करें तो उनके थ्रू जाएंगे, ये सारी चीज़ें नहीं है। लेकिन हाँ, अगर, अ, कह सकते हैं कि साउथ कोरिया इस, अ, सेक्शन में या मेटावर्स के अंदर इतना पैसा इन्वेस्ट कर रहा है तो आने वाले टाइम में और भी कंट्रीज कर सकती है। तो मेटावर्स का जो ट्रेंड अगर आता है उसके ऊपर डेफिनेटली फोकस करेगा। बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं जो डिप में आपको मिल जाएंगे, उनको अगर आप चेकआउट करते हैं तो हो सकता है कि आने वाले टाइम में आपको एक अच्छा पोटेंशियल ग्रोथ देखने को वहाँ पे मिल जाए। आई होप दोस्तों वीडियो आप सभी को यहाँ पे पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो को पसंद तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेगा। अगर दोस्तों अभी तक ये चैनल आपने अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं करा है तो डेफिनेटली जाए शेयर करें ताकि वो लोग भी crypto मार्केट से अपडेटेड रह सकें। और अगर आप आए फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर तुरंत जाइए चैनल को करिए सब्सक्राइब, साइड में दिए गए नोटिफिकेशन बेल को दबा के क्लिक करें ऑल के ऊपर ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे आप पा सकें। तो मैं मिलता हूं आपसे कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक have a great day and bye bye.